अब यहाँ पर हम थोड़ा इसको चलते चलते देखेंगे, लगभग ये 25 पेज की है, इसमें से दो तीन पेज तो ऐसे ही रहेंगे। शुरुआती जो यहाँ पर है देखिए, प्रथम अंक स्थान है बाह्य प्रांत। यहाँ पर आपको जो प्रश्न आएगा ना वो ऐसा ही पूछा जा सकता है, देखना कि इसमें जो आपका अंक हैं इनको क्रमानुसार लगाने के लिए पूछा जा सकता है आपको कि पहले अंक का नाम क्या है। तो आपको बनाना कैसे है, और ये तो आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, जो दूसरी मैंने खुद बनाई है आपके लिए पीपीटी देखना उसमें मिलेगा ये चीज कि आपको पहले अंकों का पता होना चाहिए कि प्रथम जो अंक है वो है बाह्य प्रांत। यहाँ पर कौन कौन से दो हैं, एक महंत जी हैं, दो जो, जो दो चेलों के साथ गाते हुए आते हैं। एक चीज तो ये याद रखनी कि इसमें एक है आपका महंत और उसके दो चेले हैं, इस बात का पता आपको लग गया। अब ये सभी जो है वो एक साथ क्या गाते हैं, राम भजो राम भजो राम भजो भाई, राम के भजे से गणिका तर गई, राम के भजे से गीत गति पाई, राम के नाम से काम बने सब, राम के भजन बिनु सब ही नसाई, राम के नाम से दोनों नयन बिनु सूरदास भय कवि कुल राई, राम के नाम से घास जंगल की तुलसीदास भय बजी रघुराई। यहाँ पर देखिए कुछ एक शब्द हैं, उनके आगे एक या दो लिखा हुआ है, तो नीचे ये लिखा है नष्ट होना और विभिन्न कवियों में जो श्रेष्ठ है, ठीक है। नसाई का मतलब है नष्ट होना और सूरदास भय कवि कवि कुल राई मतलब कवियों में श्रेष्ठ, ठीक है। इस तरीके के कुछ जो कठिन शब्द हैं वो नीचे दिए हुए हैं, उनको आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये सारे ही क्या कर रहे हैं, राम भजन करने की बात कर रहे हैं पहले अंक में, और बाह्य प्रांत है ये, ठीक है। सबसे पहले महंत जी यहाँ पर आते हैं, फिर जो कहता है कि बच्चा नारायण दास, यह नगर तो बहुत तो दूर से बड़ा सुंदर दिखाई पड़ता है, देख कुछ भिक्षा उच्छा मिले तो ठाकुर जी को भोग लगे और क्या। मतलब यहाँ पर सिंपल सी बात है कि जो महंत है वो अपने किसको कह रहा है, शिष्य को कह रहा है, नारायण दास जो उसका पहला शिष्य हमारे सामने आ गया कि भैया ये नगर बड़ा सुंदर दिखाई पड़ता है, अगर कुछ भिक्षा भिक्षा मिल जाए तो ठाकुर जी को भोग लगे कि भाई तब अच्छा हो सकता है, अच्छा हो जाएगा। फिर नारायण दास जी कहते हैं, गुरु जी महाराज नगर तो नारायण के आश्रय से बहुत ही सुंदर है, जो है सो, पर भिक्षा सुंदर मिले तो बड़ा आनंद होए। भाई अगर भिक्षा भी इतनी सुंदर मिल जाए तब तो बात ही कुछ और है। फिर महंत जी कहते हैं दूसरे शिष्य से, बच्चा गोवर्धन दास तू पश्चिम की ओर से जा और नारायण दास तू पूर्व की ओर जाएगा। अब यहाँ पर ये प्रश्न आपको बन सकता है देखना, क्योंकि ये छोटी छोटी जो चीजें हैं ना यही आपको पूछी जाती हैं पेपर में कि जो महंत है वो अपने दो शिष्यों को किस दिशा में भेजता है, तो पूर्व और पश्चिम में। तो पूर्व में किसको भेजता है और पश्चिम में किसको भेजता है, तो गोवर्धन दास तू पश्चिम की ओर से जा, गोवर्धन को भेजा पश्चिम की ओर और नारायण दास को पूर्व की ओर, ठीक है। और जो कुछ सीधी सामग्री, सीधा सामग्री मतलब खाने पीने का जो सामान मिले तो श्री शालिग्राम जी का बाल भोग सिद्ध हो, तो भगवान को भी भोग लग जाएगा भाई। गोवर्धन दास जो है वो क्या कर रहे हैं आगे, गुरुजी मैं बहुत सी भिक्षा लाता हूँ। तो ये गोवर्धन दास जो था वो थोड़ा सा लालची प्रवृत्ति का है, देखना इसको आप आगे जानेंगे भी। यहाँ के लोग तो बड़े मालवार दिखाई पड़ते हैं, आप कुछ चिंता मत कीजिए। गोवर्धन दास कहता है कि मैं बहुत सारी भिक्षा ले आऊंगा, यहाँ के लोग बड़े मालवार हैं भाई, धन धान्य से परिपूर्ण हैं, मैं बहुत सारी भिक्षा ले आऊंगा। अब यहाँ पर एक संदेश जो है देखना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको पेपर में पूछा जा सकता है आपको। ये कह रहा है इसके अंक बिल्कुल ही छोटे छोटे हैं, बहुत ही छोटे अंक हैं, देखना इसमें बहुत लोभ मत करना, देखना। हाँ, पहले महंत ऐसा कहता है, फिर एक छोटी सी लाइन ये कहता है गीत के जरिए, लोभ का पाप, लोभ पाप का मूल है, लोभ मिटावत मान, लोभ कभी ना कीजिए या मैं नरक निदान। ठीक है, तो ये कह रहा है कि भाई लोभ तो पाप का मूल है, ठीक है, हमें कभी भी लोभ नहीं करना चाहिए। ठीक है, ये इसमें पहले जो अंक का अंत है वो किसके साथ हो रहा है, उपदेश के साथ ही हो रहा है। यहाँ पर देखना, चल गाते हुए सब लोग चले जाते हैं। छोटा सा अंक है देखिए, जहां पर गुरु और शिष्यों का संवाद होता है। दो उसके शिष्य हैं, एक नारायण दास है, एक गोवर्धन दास है। That's it. Narayan Das जो है देखना उसका एक आदर्श शिष्य है, जबकि जो गोवर्धन दास है वो उसका थोड़ा सा लालची प्रवृत्ति का व्यक्ति है। ठीक है, अब आता है आपका दूसरा जो यहाँ पर अंक है देखिए, वो है बाजार। दूसरे अंक का नाम क्या रखना है आपको याद, सिंपली बाजार, that's it. अब इसमें क्या चीज रहेगी, एक रहेगा कबाब वाला। अब यहां पर आपको कैसे प्रश्न पूछा जा सकता है, बस ये क्रम आपको बिल्कुल ऐसे ही रखना है जैसे क्रम यहां पर लगाए हुए हैं, इनको क्रमानुसार ही लगा दीजिए, एक दो करके याद रखिए। रोल नंबर एक किसका है यहाँ पर, कबाब वाले का, ऐसे करके याद रखेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। कबाब वाला क्या कह रहा है कि कबाब गर्मा गर्म मसालेदार, चौरासी मसाला बहत्तर आंच का, कबाब गर्मा गर्म मसालेदार, खाए सो होंठ चाटे, ना खाए सो जीभ काटे, कबाब लो कबाब का ढेर, बचा टके सिर। ठीक है, बेचा टके, टके सिर, सॉरी। यहाँ पर कहने का मतलब है देखना, इस बाजार वाले दृश्य में क्या चीज रहती है कि सारी चीजें जो है वो टके में ही बिकती हैं। मतलब यहाँ पर ये इनडायरेक्टली ये मैसेज भी दे रहे हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र की भारतवर्ष में हर चीज क्या हो गई है, बिकाऊ हो गई है। ठीक है, हर चीज के जो है मोल क्या है, एक बराबर ही है, मतलब छोटा बड़ा ऊंच नीच सब कुछ, कुछ नहीं देखा जा रहा है इसमें, सब कुछ बराबर है। ठीक है, गधा घोड़ा सब एक पर एक समान है। और यही स्थिति उस वक्त अंग्रेज राज में भी रही है कि अंग्रेजों ने यहाँ पर सब कुछ क्या कर दिया था, मतलब तहस नहस कर दिया उन्होंने। ठीक है, मतलब मूर्खता का चित्रण है इसमें, राजाओं की भ्रष्टाचार का चित्रण है इसमें, जो भी चीजें हैं सारी की सारी। और एक चीज याद रख लेना कि इस अगला जो नाटक है इनका वैसे भारत दुर्दशा, उसमें आपको ध्यान रख लेना है कि भारत दुर्दशा में क्या चीज है। भारत दुर्दशा में जो है वो उसने रासव कहा है, देखना, देशी राजाओं को गधा। यहाँ पर अंग्रेजों ने तो शासन किया ही किया, लेकिन यहाँ के जो राजा थे, जो इस राजा की भी बात कर रहा है कि वो बिल्कुल अपनी बुद्धि से काम नहीं लेने वाले राजा थे, और अंत में उनका विनाश जो है वो वैसे ही होगा जैसे अंधेर नगरी के इस राजा का विनाश हुआ था। ठीक है, तो ये चीज ध्यान में रखिएगा। तो दोनों ही नाटक इसके बड़े ही इंपॉर्टेंट है। और एक चीज और याद रख लेनी है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र ने नाटक के कुछ एक उद्देश्य निर्धारित किए हैं। इसने जो नाटक के उद्देश्य दिए थे वो कौन कौन से थे, ये हम आगे जानेंगे, हालांकि मैंने लिखे हुए हैं वो पीडीएफ में। तो वहां पर आपको सिंपली इतना ही याद रख लेना है। देखिए, पहली चीज आपको क्या ध्यान रखनी है इसमें, एक है आपका कि उसमें श्रृंगारिकता होनी चाहिए नाटक में, ठीक है, मतलब रसों में श्रृंगार रस जरूरी है नाटक में। दूसरी चीज ये कह रहा है कि नाटक में जो हास्य हास्यास्पदात्मक चीज है या हास्य व्यंग्य होना चाहिए। और तीसरा इसने बोला कि जो जिज्ञासा है, जिसको हम कौतुक कहते हैं, वो भी नाटक का एक प्रमुख उद्देश्य है। ये पीजीटी की क्लासेस में मैंने बता दिया था जब नाटक के बारे में हम पढ़ते हैं, लेकिन फिर से भारतेंदु हरिश्चंद्र से अगर आपको प्रश्न पूछा जाए कि इसने नाटक के उद्देश्य कितने माने हैं, तो पहले तो याद रख लेना है जो आपका पहली चीज याद रखनी है आपको, देखना श्रृंगारिकता, ठीक है, कौतुक भी लिख लीजिए दूसरे नंबर पर, कौतुक हो गया। इसके बाद हास्य लिख दीजिए, ठीक है, ये भी हो जाएगा, ठीक है। हास्य के साथ साथ आपको कुछ हास्य, कौतुक, श्रृंगार, सामाजिकता या समाज संस्कार जिसको कहते हैं, देखना समाज संस्कार, और लास्ट में आएगा देश प्रेम, या इसको हम देशवत्सलता भी कहते हैं। आप देश प्रेम लिखें या देश वत्सलता लिखें, बात एक ही है, ठीक है। ये है भारतेंदु हरिश्चंद्र के अनुसार जो क्या रहेंगे आपके, जो इसके नाटक के उद्देश्य हैं। इन पांचों को ध्यान में रखना, कई बार भारतेंदु हरिश्चंद्र से आपको ये चीज भी पूछी जा सकती है। तो पहले आ गया यहाँ पर देखिए कौन सा, कबाब वाला, फिर आया घासीराम। अब इस घासीराम ने क्या किया, इसने चना जोर गरम, मतलब ये चना बेचने वाला है। देखिए यहाँ पर ये प्रश्न पूछा गया है शायद पीछे कि चना हाकिम सब जो खाते, ठीक है, ये ऐसी कुछ लाइन इसके बीच से आई थी एक, वो देखना आपने। चने जोर गरम चने बनावे घासीराम, जिनकी झोली में दुकान, चना चुरमुर चुरमुर बोले, बाबू खाने को मुंह खोले, चना खावे तो की मैना बोले अच्छा बना चबेना, चना खाए गफरून मुन्नी बोले और नहीं कुछ सुनना, चना खाते सब बंगाली जिनकी धोती ढीली ढाली। यहां पर ये देखिए, ये बोल रहा है कि जो काशी की तत्कालीन प्रसिद्ध वैश्याएं थी ना, ये इनके नाम हैं। अब आपको प्रश्न ऐसा पूछा जा सकता है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र के किस नाटक में काशी की वैश्याओं का जिक्र हुआ है, तो आपको सिंपली याद रख लेना है कि ये हुआ था जो इनका andher nagri natak रहा है। ये अभी तक ये प्रश्न नहीं पूछा गया है, देखना इतनी बारीकी से नहीं आया है, लेकिन आपको ये बारीकियां अब देखनी पड़ेंगी नाटकों की, ठीक है। तो यहाँ पर कौन कौन सी गणिकाएं आई हैं, गणिकाएं यानी कि वैश्याएं आई हैं। ऊपर गणिका की बात इसने की भी थी, देखना बिल्कुल शुरुआती पंक्ति में, ठीक है, तो वो भी आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चना खावे तो की मैना, ठीक है, बोले अच्छा बना चबेना, ठीक है, गफरून है, मुन्नी है, तोकी है और मैना है। ये आपको ध्यान रख लेना है कि इन चार वैश्याओं का जिक्र इसने इसमें किया हुआ है, जो उस समय की प्रसिद्ध वैश्याएं थी, और वैश्याओं में जाने वाले जो भी लोग हैं उन सबको जो है वो चना, चना क्या है, खूब आता है और जो टके सेर है। तो यहाँ पर पहले नंबर पर कबाब वाला, दूसरे नंबर पर है घासीराम, उसके बाद है आपका तीसरे नंबर पर देखिए यहाँ पर नारंगी वाला। अब नारंगी वाले ने देखिए सिलहट, ये बंगाल का एक कस्बा है, बंगाल का ही था या कुछ और है, नीचे लिखा है देखिए, हाँ बंग, बांग्लादेश का, बांग्लादेश का एक कस्बा है। और बुटवल जो है ये कहाँ के नगर है, ये आपका नेपाल का एक नगर है, ठीक है। तो आपको फिर से प्रश्न ऐसा पूछा जा सकता है कि बुटवल और सिलहट की नारंगी का जिक्र कहाँ पर हुआ है, तो नारंगी वाले ने किया है। देखना ये कि भाई ये सिलहट की नारंगी और बुटवल की नारंगी, रामबाग की नारंगी और आनंदबाग की निरंगी नारंगी, जो कानपुर उत्तर प्रदेश में है रामबाग और आनंदबाग, ठीक है। इसका इसने क्या किया है, जिक्र किया है भाई नारंगी वाले ने। भाई नींबू से नारंगी मैं तो पिया के रंग नारंगी मैं तो भूली लेकर संगी, नारंगी ले नारंगी, कंवला नींबू मीठा नींबू रंग तारा संग तारा, दोनों हाथों में नहीं पीछे रथ भी मलते रहोगे नारंगी ले नारंगी टके से नारंगी। मतलब इस वाले दृश्य में क्या किया है कि अलग अलग जो वहां पर बेचने वाले बाजार में हैं उन सब का चित्रण किया और वो सारी ही चीजें क्या बेच रहा है, टके में ही बेच रहा है, ठीक है। अंधेर नगरी है भाई। हलवाई जलियां जलेबियां गर्मा गर्म ले सब इमारत लड्डू। उसके बाद आ गया हलवाई वाला देखिए, ठीक है। और गुलाब जामुन है, खुरमा है, बुंदिया, बर्फी, समोसा, पेड़ा, कचौड़ी, दाल मोट, पकौड़ी वगैरह वगैरह सारी चीजें ये बेच बेच रहा है यहाँ पर, ठीक है। और ये भी क्या है, सिर्फ टके में ही बेच रहा है, ठीक है। फिर आता है कुंजड़ीन, कुंजड़ीन, कुंजड़ीन आती है, ले धनिया, मेथी, सोआ, पालक, चौरा, बथुआ, ऐसी कुछ चीजें ये बेच रहा है, देखने बेच रही है यहाँ पर कुंजड़ीन। तो इसको भी आप देखिएगा, हालांकि इससे कोई ज्यादा प्रश्न आपको नहीं बनेगा, आपको सिंपली इतना याद रख लेना है कि ये क्या रहे हैं, इन्होंने मतलब यहाँ पर अलग अलग चीजें यहाँ पर बेचने का काम किया हुआ है, ठीक है। तो कुंजड़ीन से आपको ये चीज याद रखनी है यहाँ पर कि ये सब्जी बेचने वाली है, जिसमें लहसुन, मिर्च, प्याज, टिकोरा इत्यादि, ठीक है। फिर आता है मुगल। मुगल से आपको क्या याद रख लेना है, ये मेवे और फल बेचने वाला है, दैट्स इट, इतना याद रखिएगा। देखिए यहाँ पर ये बोल रहा है बादाम, पिस्ते, अखरोट, बिही दाना, मुनक्का, किशमिश, अंजीर, सब कुछ बेच रहा है ये, ठीक है। तो इसको देखिए, ठीक है, मुगल। मुगल के बाद आता है पाचक वाला। पाचक जो है ये चूरन अम अमल क्या लिखा है, अमलबेत की भारी, जिसको खाते कृष्ण मुरारी, ठीक है। तो यहाँ पर पाचक वाला एक और पात्र है जो चूरन विक्रेता है, बस आपको इससे यही ध्यान रख लेना। और ये उसकी एडवर्टाइजमेंट यहाँ पर कर रहा है, है ना। फिर उसके बाद इनको देखना एक बार यहाँ से ना, ये वाली जो पंक्ति है यहाँ पर, चूरन साहब जो लोग जो खाता सारा हिंद हजम कर जाता, चूरन पुलिस वाले खाते सब कानून हजम कर जाते। मतलब यहाँ पर फिर से इसने व्यवस्था के ऊपर व्यंग्य किया है कि ये जो चूरन है ना, ये चूरन का मतलब है यहाँ पर कि जो आपका घूस खाना एक तरीके से, ठीक है, कि सब लोग खाते हैं भाई, सारा हिंद उसको, पूरे भारतवर्ष को इन्होंने क्या कर दिया, खत्म कर दिया है चूरन खा खा के, ठीक है। तो तुम लोग भी खाइए भाई, ये इस तरीके से यहाँ पर इनडायरेक्टली मैसेज भी दिया जा रहा है। तो एक बहुत ही गंभीर मैसेज इस नाटक के जरिए उन्होंने हास्य और व्यंग्यात्मकता के जरिए देने का प्रयास किया है। और ये पंक्तियां बड़ी इंपॉर्टेंट है देखना, इस वाले की जो पाचक वाले की है ना, इसकी पंक्तियां आप जरूर देखिएगा, ये पूछी जा सकती हैं देखना।
नाटक वाले खाते, नकल पचा कर लाते, ठीक है, चूरन सभी महाजन खाते, जिससे जमा हजम कर जाते, चूरन खाते लाला लोग, ठीक है, सारे ही ये बोल रहे हैं कि चूरन खा रहे हैं। फिर आता है मछली वाला, मछली रे मछली मछलियां एक टके के बिकाए लाख टका के बाला, ठीक है, ये मछली वाला है। मछली वाले के बाद आता है जात वाला, ये भी इसमें इंपॉर्टेंट है। जात वाला, पाचक वाला, ये ज्यादा महत्वपूर्ण इसलिए है देखना क्योंकि इसके जरिए सीधा इन्होंने प्रहार किया है। बाकी तो चलिए खैर अपना सामान बेच रहे हैं, लेकिन ये जो जात वाला है यानी कि ब्राह्मण, इसके इससे भी इन्होंने क्या किया, जात ले जात टके सिर में जात बिक रही है अभी, एक टका दो टका हम अभी अपनी जात बेचते हैं, टके के वास्ते ब्राह्मण से धोबी हो जाए और धोबी को ब्राह्मण कर दें, टके के वास्ते जैसी कहो वैसी व्यवस्था दें, टके के वास्ते झूठ को सच करें और टके के वास्ते ही जो आगे क्या कह रहा है देखना, ब्राह्मण से मुसलमान, मतलब सब कुछ क्या है टके के हिसाब से ही है। मतलब ब्राह्मण को क्षत्रिय जब करने की बारी तो उसको उस वैसा कर देंगे, जब अपने मतलब अपने उल्लू के उल्लू सीधा करने के लिए किसी को भी कुछ भी कह देना, है ना, ये चीज है इसके कहने का मतलब। फिर आता है बनिया, आटा, दाल, लकड़ी, नमक, घी, चीनी, मसाला, चावल ले टके सेर, ठीक है। तो ये सारी चीजें यहाँ पर टके सेर बेच रही है। एक एक व्यक्ति जो है अपनी अपनी चीज को क्या कह रहा है, मतलब श्रेष्ठ सिद्ध कर रहा है। साथ ही साथ ये भी व्यंग्य किया गया है कि हर चीज भारतवर्ष में क्या है वो टके में ही बिक रही है। मनुष्य का मान ईमान सब कुछ जो है वो आज के समय में एक तरीके से टके में हो गया था, ये उस वक्त उन्होंने कह दी थी और आज भी इस नाटक का मंचन आप देखते हैं जगह जगह जो है वो होता रहता है, ठीक है। ये हो गया, सबने अपनी अपनी एडवर्टाइजमेंट कर ली। उसके बाद आता है गोवर्धन दास फिर से, फिर ये कह रहा है देखिए बाबा जी का चेला गोवर्धन दास आता है और सब बेचने वालों का आवाज की आवाज सुन सुनकर खाने के आनंद में बड़ा प्रसन्न होता है। गोवर्धन दास, क्यों भाई बनिए, आटा कितने सेर? बोला टके सेर। और चावल ये भी टके सेर, चीनी टके सेर, घी टके सेर, सब टके सेर, सचमुच? हाँ महाराज, क्या झूठ बोलूंगा। फिर कुंजड़िन के पास जाकर, क्यों माई भाजी क्या पाओ? बाबा जी टके सेर, निनुआ, मुरई, धनिया, मिर्चा सब टका सेर। ये सारी चीजें ये क्या बोल रहा है कि टके सेर में ही है। फिर गोवर्धन दास, सब भाजी टके सेर, वाह वाह बड़ा आनंद है। यहाँ सभी चीज टके सिर। हलवाई के पास जाकर, क्यों भाई हलवाई मिठाई कितने सिर? बाबा जी लड़ुआ, जलेबी, गुलाब जामुन, खाजा सब टके सिर हैं। वाह वाह बड़ा आनंद है। क्यों बच्चा मुझसे मस्खरी तो नहीं करता, सचमुच टके सेर ही है ना? हाँ बाबा जी सचमुच टके सेर है, इस नगरी की चाल ही यही है, यहाँ सब टके सेर बिकती है। क्यों बच्चा इस नगर का नाम क्या है? अंधेर नगरी। और राजा का नाम क्या है? चौपट राजा। वाह वाह, अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सेर भाजी टके सेर खाजा, यही गीत है और आनंद से बगल बजाता है, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पर आप ध्यान में रखिए कि कहां पर आया ये पहला कथन देखिए कि टके सेर भाजी टके सेर खाजा, ये आ जाए आएगा आपका इस तीसरे वाले बाजार वाले अंक में, ठीक है। उसके बाद कौन सी है देखिए, फिर ये कह रहा है हलवाई से, तो बाबा जी कुछ लेना देना हो तो लो दो। हलवाई कहता है, गोवर्धन दास कहता है कि बच्चा भिक्षा मांगकर सात पैसे लाया हूं। ये वाला प्रश्न फिर से पूछा जा सकता है यहाँ पर कि गोवर्धन दास जो है वो भिक्षा मांगकर कितने पैसे लाया है, तो साढ़े ये सात पैसे लाया है। देखना साढ़े तीन सेर मिठाई दे दे, और ये भी पूछा जा सकता है कि कितनी सेर मिठाई ली इसने, साढ़े तीन सेर मिठाई। और गुरु चेले सब आनंद पूर्वक इतने में छक जाएंगे कि इतने में इनका हो जाएगा भाई। हलवाई मिठाई तोलता है और बाबा की मिठाई लेकर खाते हुए अंधे नगरी गाते हुए जाते हैं बाबा जी। ठीक है, तो ये हो गया यहाँ पर आपका इस वाले पर्दा, यवनिका गिरती है का मतलब है देखना पर्दा गिर जाता है। ओके, उसके बाद है आगे तीसरा अंक जंगल का। अब इस जंगल में क्या है देखिए, महंत जी और नारायण दास एक ओर से राम भजो, मतलब वो तो वही गा रहे हैं कि राम भजो राम भजो राम भजो भाई, जो शुरुआत में आई था आई थी देखना पंक्ति। लेकिन दूसरी ओर से गोवर्धन दास जो है वो अंधेर नगरी गाते हुए आते हैं। ठीक है, अंधेर नगरी चौपट राजा, टके शेर भाजी टके शेर खाजा, ये इस तरीके का दूसरी तरफ से क्या कर रहे हैं, मतलब गा रहे हैं। ठीक है, इसको ध्यान रखिए। फिर उसके बाद आगे ये क्या कह रहे हैं, ये तो हो गया कि तीसरे अंक में आपस में फिर से मिलते हैं वो। फिर महंत आता है, कहता है कि बच्चा गोवर्धन दास कह क्या भिक्षा लाया, गठरी तो बड़ी भारी मालूम पड़ती है। गोवर्धन कहता है कि बाबा जी महाराज बड़े मा, बड़ा माल लाया हूं, साढ़े तीन सेर मिठाई है। ठीक है, देखूं बच्चा, मिठाई की झोली अपने सामने लगकर खोल देता है। वाह वाह बच्चा, इतनी मिठाई कहां से लाया, किस धर्मात्मा से भेंट हुई? गुरुजी महाराज सात पैसे भीख में मिले थे, उसी से इतनी मिठाई मोल ली है। ठीक है, एक बार फिर से सात पैसे का जिक्र हुआ। बच्चा, महंत कहता है कि बच्चा नारायण दास, बच्चा नारायण दास ने मुझसे कहा था कि यहाँ सब चीजें टके सेर में मिलती है। मतलब यहाँ पर देखना, ये कई बार गलती हो जाती है हमसे। यहाँ पर हम ये सोचते हैं कि जो आपका गोवर्धन दास है वही गुरुजी को कहता है कि यहाँ पर सब टके सेर में बिकता है, लेकिन ये बात नारायण दास ने उससे कही थी महंत को। ध्यान रखिएगा, नारायण दास ने उसको बताया था कि यहाँ सब चीजें टके सेर में मिलती हैं, तो मैंने इसकी बात का विश्वास नहीं किया। बच्चा, यह कौन सी नगरी है और इसके कौन राजा हैं जहां टके सिर भाजी और टके सिर खाजा है। खाजा एक प्रकार की एक मिठाई है जो मैदे से बनती है, विशेष किस्म की। ठीक है, तो ये सारी चीजें ये कह रहा है। तो यहां पर देखिए गोवर्धन दास क्या कहता है, अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सिर भाजी टका सिर खाजा। तो बच्चा ऐसी नगरी में रहना उचित नहीं है जहां टके सिर भाजी और टके सिर खाजा है। मतलब जहां पर हर चीज का दाम एक ही है, वो ऐसी नगरी में हमें नहीं रखना चाहिए, क्योंकि इसमें जरूर कुछ ना कुछ झोल है। ठीक है, तो इसमें एक दोहा ये कहता है, देखना ये दोहा फिर से महत्वपूर्ण है। ये कह रहा है कि सेत सेत सब एक से जहां कपूर कपास, कि श्वेत रंग की सारी चीजें अगर एक ही रंग की हो जाए, चाहे वो कपूर हो चाहे कपास हो, ऐसे देश को देश में कभू न कीजिए वास, ऐसे देश में हमें कभी भी नहीं रहना चाहिए भाई।
कोकिला वायस कि जहां पर कोयल और कौवा जो है वो एक समान है, पंडित और मूर्ख एक समान है, इंद्रायण दाड़िम विषय जहां ननेकु विवेक, बस ये ऐसे देश नहीं कनक वृष्टि जो होए, रहिए तो दुख पाइए प्राण दीजिए रोए। सो बच्चा चलो यहाँ से, ऐसी अंधेर नगरी में हजार मन मिठाई मुफ्त की मिले तो किस काम की, यहाँ एक क्षण भी नहीं रहना चाहिए। कि अगर यहाँ पर हमें हजार मन मिठाई भी मिल जाए तब भी हमें ऐसी नगरी में नहीं रहना चाहिए, कुछ गड़बड़ है भाई, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पर ये कह रहा है जो आपका महंत है। लेकिन ये गोवर्धन दास लालची प्रवृत्ति का था। देखिए ये कह रहा है कि गुरुजी ऐसा तो संसार भर में कोई देश ही नहीं है, दो पैसा पास में रहने ही से मजे में पेट भरता है, मैं तो इस नगरी को छोड़कर नहीं जाऊंगा और जगह दिन भर मांगो तो भी पेट नहीं भरता, ठीक है। हाँ, और जगह, सॉरी, और जगह अगर दिन भर मांगेंगे तो भी हमारा पेट नहीं भरेगा, ये कह रहे हैं यहाँ पर जो आपका गोवर्धन है। अब इससे फिर से ये परेशान हो जाता है, देखना यहाँ पर। एंड महंत देख बच्चा पीछे पछताएगा। गोवर्धन कहता है आपकी कृपा से कोई दुख ना होगा, मैं तो यही कहता हूं कि आप भी यहीं रहिए। महंत मैं तो इस नगरी में एक क्षण भी नहीं रहूंगा, देख मेरी बात मान, नहीं तो पीछे पछताएगा। मैं तो जाता हूं, पर इतना कह जाता हूं कि कभी संकट पड़े तो हमारा स्मरण जरूर करना। गोवर्धन दास कहता है प्रणाम गुरुजी, मैं आपका नित्य ही स्मरण करूंगा, मैं तो फिर भी कहता हूं कि आप यहीं रहेंगे। महंत जी नारायण दास के, के साथ जाते हैं और गोवर्धन दास बैठकर मिठाई वहीं पर खाता रहता है। फिर से यवनिका गिरती है। यहाँ पर तीसरा अंक हो गया समाप्त। तीसरे अंक में हमने क्या देखा, सिंपल इतनी सी चीजें आपको याद रखनी है। देखना कि इसमें आपको मुख्य रूप से यह बताया गया है कि जो गोवर्धन दास है उसको जो महंत है वो एक शिक्षा शिक्षा दे रहे हैं कि भाई ऐसी नगरी में हमें नहीं रहना चाहिए जहां पर हर चीज जो है वो एक ही दाम में मिल रही है, इसमें जरूर कुछ ना कुछ गड़बड़ है, ठीक है। लेकिन गोवर्धन जो है वो लालची प्रवृत्ति का, वो तो चाहता है कि, समझता है कि भाई सब कुछ चीज इतने सस्ते में मिल रही है तो क्यों ना बढ़िया से आनंद पूर्वक जिया जाए, ठीक है। चौथा अंक है राज्यसभा का। अब मेन अंक जो यहाँ पर है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इंटरेस्टिंग है। यहाँ पर देशी राजाओं की जो स्थिति है वो बताई गई है। देखना उस वक्त की राजा, मंत्री और नौकर लोग यथास्थान स्थित हैं, मतलब वो स्टेज पर हैं। एक सेवक चिल्लाकर पान खाइए महाराज। राजा पीनक से चौंक के घबराकर उठता है। पीनक एक प्रकार का मतलब एक ऊंघना टाइप है, विशेष किस्म का नशा है, नीचे लिखा भी होगा देखना। तो क्या कहा, शूर्पणखा आई है महाराज, भागता है, मतलब उसको सुनाई देता है कि शूर्पणखा आई है, उसने बोला था कि पान खाइए, उसको लगा कि शूर्पणखा आई है, ठीक है। मंत्री राजा का हाथ पकड़कर नहीं नहीं, यह कहता है कि पान खाइए महाराज, दुष्ट लुच्चा पाजी, नाहक हमको डरा दिया मंत्री, इसको सौ कोड़े लगाए। महाराज इसका क्या दोष है, न तो तमोली पान लगा लगा कर देता, न ही यह पुकारता। अच्छा तमोली को दो सौ कोड़े लगा दें। यहाँ पर आपको ऐसा भी प्रश्न पूछा जा सकता है, देखना कि वो दो सौ कोड़े लगाने का आदेश किसे दे देता है, तो तमोली को जो है वो दो सौ कोड़े कोड़े लगाने का आदेश दे देता है, क्योंकि उसकी उसको उसने डरा दिया वही।
शूर्पणखा के नाम से डर गया वो। पर मंत्री बड़ा इसमें थोड़ा सा दिमाग वाला व्यक्ति है, वो कह रहा है कि महाराज आप पान खाइए सुनकर थोड़े ही डरे हैं, आप तो शूर्पणखा के नाम से डर डरे हैं, शूर्पणखा को सजा होनी चाहिए, ठीक है। तो राजा घबराकर फिर वही नाम, मतलब वो शूर्पणखा के नाम से डर जाता है। मंत्री तुम बड़े खराब आदमी हो, हम रानी से कह देंगे कि मंत्री बेर बेर तुमको सौत बुलाना बुलाना चाहता है, नौकर नौकर शराब। फिर दूसरी तरफ ये क्या कह रहा है कि भाई वो शूर्पणखा से डर रहा है तो मैं तो तुम्हारी शिकायत जो है रानी से कर दूंगा, क्योंकि रानी से वो भी डरता होगा राजा, ऐसा राजा होगा ना कि वो तुम्हारी सौत बुलाने को चाहता है। भाई देखिए अब उसकी तुलना इसने किससे कर दी, यहाँ पर सौत से कर दी इनडायरेक्टली, ठीक है। अब मतलब कि वो शूर्पणखा के समान है, अपनी पत्नी को ही ऐसा कह रहा है, ठीक है। मतलब यहाँ पर स्त्री को, स्त्रियों के प्रति भी राजा जो है वो कैसा थे उस वक्त के, मतलब उनकी स्थिति सोच वैसी निम्न स्तर की ही कह सकते हैं आप। दूसरा नौकर एक सुराही में एक गिलास में शराब उलझ कर देता है, लीजिए महाराज, पीजिए महाराज। राजा मुंह बनाकर पीता है, जैसे मुंह बनाते हैं शराब को पीते वक्त हम, ठीक है। और कहता है कि और दे दे। फिर उतने में नेपथ्य, मतलब कि पीछे से आवाज आती है, नेपथ्य वगैरह, और ये जो आपकी सारी चीजें हैं देखना यवनिका, ये हमने नाटक में पढ़ा है पीजीटी में, तो इन चीजों को बताने की जरूरत मैं समझता हूं यहाँ पर नहीं है आपको, ठीक है। तो नेपथ्य से आवाज आती है, दुहाई है दुहाई है, ठीक है। कौन चिल्लाता है पकड़ लाओ। दो नौकर और एक फरियादी को पकड़कर, दो नौकर एक फरियादी को पकड़ लाते हैं। फिर फरियादी मतलब जो वहां पर न्याय मांगने आता है, ठीक है। दुहाई है महाराज, दुहाई है, हमारा न्याय हो। अब राजा कह रहा है चुप रहो, तुम्हारा न्याय ऐसा होगा जहां की यमराज के जैसा, यमराज के भी यहां भी नहीं हुआ होगा। बोल क्या हुआ? महाराज कल्लू बनिए की दीवार गिर पड़ी, सो मेरी बकरी उसके नीचे दब गई, दुहाई है महाराज, न्याय हो। राजा नौकर से कहता है कि भैया कल्लू बनिए की दीवार को अभी पकड़ लाओ। महाराज दीवार नहीं लाई जा सकती। देखिए कैसा राजा है कि दीवार को ही लाने का आदेश दे दिया। राजा बोलता है कि अच्छा उसका कोई भाई, लड़का, दोस्त, आशना, आशना होता है ज्ञात परिचित, जो अज्ञात नहीं सॉरी, मतलब जो उसका परिचित व्यक्ति हो, ठीक है, जो भी हो उसको पकड़ लाओ भाई। अब मंत्री कहता है कि महाराज दीवार, दीवार जो बोलती है वो ईंट चूने की होती है, उसको भाई, उसका भाई बेटा कोई रिश्तेदार नहीं होता। राजा अच्छा कल्लू बनिए को ही पकड़ के ले आओ। नौकर लोग जो है बनिए को पकड़ के ले आते हैं। क्यों भी बनिए, इसकी लड़की क्यों नहीं बक... इसकी लड़की नहीं नहीं बरकी क्यों दबकर मर गई। देखिए उसकी एक तो न्याय करने की वो अवस्था में ही नहीं था, शराब पी के न्यायालय में, न्यायालय नहीं सॉरी अपने जो राजभवन में बैठा है, ठीक है। मतलब यहाँ पर क्या है कि जो राजा है वो भोग विलासिता एंड सत्ता लोलुपता में ही संलिप्त थे। एक तो ये चीज यहाँ पर आपको ध्यान में रखनी है और उससे हम न्याय की उम्मीद नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ये चीज उस वक्त थी। तो देश का जो आम तबका था वो ऐसे ही शासनों जो आपके शासक थे उनके नेतृत्व में रह रहा था। और यही चीज आप देखेंगे रीतिकाल में इससे ज्यादा थी, धीरे धीरे हम इससे बाहर निकलना चाहते थे, इसलिए जो है भारतेंदु हरिश्चंद्र को इस तरीके के नाटक को लिखने की आवश्यकता पड़ी। और यही जागरण धीरे धीरे क्या हुआ, एक सांस्कृतिक जागरण हुआ जो हमने पीछे देख लिया, जिसमें आपका ब्रह्म समाज से लेकर के हर एक समाज जो है वो वहां पर पनपा, ठीक है।
अब यहाँ पर आपको दोबारा जो है राजभवन से ये प्रश्न ज़रूर पूछा जा सकता है, देखना राज्यसभा से, कि राज्यसभा में जब राजा आदेश या ये अपना जो न्याय कर रहा होता है तो वो सबसे पहले किसको बुलाता है या फिर किस बात को लेकर को न्याय देना चाहता है। तो यहाँ पर आपको ध्यान ये रख लेना है कि जो कल्लू बनिया है देखना, उसकी दीवार गिर गई जिसके नी, नीचे मरकर एक जो है एक फरियादी है, इसका नाम यहाँ पर नहीं दिया है कि उसकी बकरी जो है वो मर गई है, ठीक है। ये चीज यहाँ पर आप ध्यान में रखेंगे कि जो फरियादी है उसकी बकरी जो है वो कल्लू कल्लू बनिए की दीवार के नीचे ढह गई, इसलिए वो अब कल्लू बनिए को पहले तो देखिए दीवार को ही देना चाहता था कि उसको सजा होनी चाहिए, ठीक है। फिर बोलता है कि चलो दीवार के रिश्तेदारों को बुलाइए, उसको सजा होनी चाहिए। अब यहां से आपको ये क्रमानुसार पूछे जा सकते हैं कि वो बारी बारी से किसको जो है वो बुलाता है। तो सबसे पहले बुलाया गया कल्लू बनिए की दीवार को, फिर दीवार के रिश्तेदारों को, फिर दीवार के रिश्तेदारों के बाद पता चला कि भाई उनको तो फांसी नहीं हो सकती, ठीक है। फिर क्या रहेगा आपका, कल्लू बनिए को ही बोलता है कि चलो उसको ही बुला लीजिए। कल्लू बनिया आता है, वो बोल रहा है कि मेरा कोई दोष नहीं है, कारीगर ने ऐसी दीवार बनाई कि गिर पड़ी। अब राजा को फिर से लगता है कि भाई इस इसको छोड़ देते हैं, अब जो है कारीगर को बनाते हैं क्योंकि जिसने दीवार बनाई है, ठीक है। तो कारीगर बोलता है महाराज मेरा भी कसूर नहीं है, चूने वाले ने ऐसा ही चूना बनाया कि दीवार गिर पड़ी। अब देखिए उसने दूसरे के सिर पर मर दिया कि भाई मेरा कसूर नहीं है और चूने वाले का कसूर है। राजा बोलता है कि अब अच्छा अब इसको भी निकाल देते हैं, अब जो चूने वाले को निकालते हैं। चूने वाले को बोल रहा है कि महाराज मेरा भी दोष नहीं है, भिश्ती ने चूने में पानी ढेर सारा मिला दिया इसलिए चूना कमजोर हो गया। अब बारी आई भिश्ती की। भिश्ती भी क्या कह रहा है कि गुलाम का कोई कसूर नहीं, कसाई ने मस्क इतनी बड़ी बनाई कि उसमें पानी ज्यादा आ गया। अब उसने कसाई के सिर में जो है वो बात को डाल दिया। अब राजा जो है वो भिश्ती गंगा जमुना की किश्ती को निकाल देता है, फिर कहता है कि कसाई को बुलाया जाए। कसाई कहता है कि महाराज गडरिया ने टके सिर पर टके पर ऐसी बड़ी भेड़ मेरे हाथ बेची कि उसकी मश्क बड़ी बनेगी। ये बोल रहा है कि इसने क्या कर दिया कि उसने मुझे भेड़ बेच दी जिससे मेरी जो उसकी मश्क जो है वो बड़ी बन गई, मतलब उसमें जो मसाला है वो ज्यादा बन गया, ठीक है। अब राजा कह रहा है कि गडरिया को लाया जाए भाई। महाराज इधर से कोतवाल साहब की सवारी आ गई, सो उसको देखने में छोटी बड़ी भेड़ का ख्याल नहीं किया, मेरा कुछ कसूर नहीं है। अब गडरिये ने आगे किसको बोल दिया कि कोतवाल साहब ने क्या कर दिया, एक सवारी निकाली थी और मेरा सारा ध्यान जो वो कोतवाल की सवारी पर गया और मैंने छोटी भेड़ की जगह उसको जो बड़ी भेड़ दे दी और जिसकी वजह से वो सारा कुछ हुआ। देखिए एक आदमी जो है दूसरे पर, दूसरा जो तीसरे पर, लेकिन राजा भी जो है अपने बुद्धि विवेक से काम न लेकर वो क्या कर रहा है, बस उसको सुने जा रहा है, सुने जा रहा है और वैसा करता जा रहा है। अच्छा इसको निकालो, कोतवाल को अभी सर्व मुहर पकड़ लाओ। गडरिया निकाला जाता है, कोतवाल जो आ जाता है। क्यों बे कोतवाल, तूने सवारी ऐसी धूम से क्यों निकाली कि गडरिये ने घबराकर बड़ी भेड़ बेची जिससे बकरी गिरकर कल्लू बनिया दब गया। देखिए उसको अभी पता ही नहीं है कि क्या हो रहा है, ठीक है, बकरी गिरी कल्लू बनिया दब गया, कुछ उल्टा सीधा ही कह रहा वो। अब कोतवाल क्या कहता है, कोतवाल कहता है महाराज महाराज मेरा तो कोई कसूर नहीं है, मैं तो शहर इंतजाम के वास्ते गया था। जैसे ही इसने शहर बोला ना, अब ये जो मंत्री था ये तो दिमागी था, अपने आप में ही बोल देता है कि भाई यह तो बड़ा ही गजब हुआ, ऐसा ना हो कि ये बेवकूफ बेवकूफ इस पूरे नगर को ही फांसी लगा दे कि कोतवाल से, यह नहीं। तो उसने एकदम से कह दिया कि तुमने ऐसी धूम से सवारी क्यों निकाली। तो अब मंत्री को यह था कि चलो पूरे शहर को मारने से अच्छा है कि एक कोतवाल को ही फांसी पर चढ़ा दिया जाए, ठीक है। तो वो कहता है कि हाँ हाँ यह नहीं, तुमने ऐसी धूम से सवारी क्यों निकाली कि उसकी बकरी दबी। कोतवाल केवल महाराज महाराज चिल्लाता है। कहीं अगर उसने ऐसा बोल दिया होता कि शहर की बात आ गई तो पूरे नगर को ही फांसी दे देता। इसलिए मंत्री ने यहाँ पर थोड़ा सा क्या किया, अपनी बुद्धिमत्ता से उसको कोतवाल को ही फांसी देने का आग्रह किया। कुछ नहीं महाराज, महाराज ले जाओ कोतवाल को, अभी फांसी दो, दरबार बर्खास्त। और यवनिका वहां पर क्या हो जाती है आपकी, गिरती है, ठीक है। लोग एक तरफ कोतवाल को पकड़कर ले जाते हैं और दूसरी ओर से मंत्री को पकड़कर राजा जाते हैं, ठीक है। That's it, ये हो गया आपका ये वाला अंक। उसके बाद जो अगला अंक है देखिए पांचवा स्थान है अरण्य, ये भी आपको ध्यान रखना है। पांचवें अंक का नाम है अरण्य। गोवर्धन दास गाते हुए आते हैं। अब यहाँ पर एक राग है देखना, राग काफी। कैसा राग है यहाँ पर, राग काफी। तो ये वाला प्रश्न भी पूछा जा सकता है देखना कि अंधेर नगरी में कौन सा राग आया है, ठीक है। तो अलग अलग राग है ना, राग भैरवी, राग फलाना, तो यहाँ पर राग काफी आया। अंधेर नगरी अनबूझ राजा, टके शेर भाजी टके छेर घाजा, ऊंच नीच सब एक ही ऐसे, जैसे भंडुए पंडित जैसे तैसे, कुल मर्याद न मान बढ़ाई, सबे एक से लोग लुगाई। मतलब यहाँ पर ये बोल रहा है कि सभी एक समान ही है। यहाँ पर बैश्या जोरू एक समाना, बकरी गऊ एक करी जाना, सांचे मारे मारी डोले, ठीक है, ऐसी बात ये कहते हैं। यहाँ पर ये गाता गाता ही आता है। मतलब अरण्य में क्या है, जो आपका गोवर्धन दास है वो अभी जंगल में ही है देखना, उस वो इन सब चीजों से अनजान है कि राज्यसभा में ऐसा ऐसा हो रहा है, ठीक है। ये गाना गा रहा है कि भाई यहाँ तो बड़े आनंद है, है ना, ये गाना गा रहा है, मिठाई भी खा रहा है। देखिए यहाँ पर गुरुजी ने हमको नाहक यहाँ रहने को मना कर दिया। ये कह रहा है कि गुरुजी ने तो बेकार में ही हमें क्या कर दिया, यहाँ पर रहने के लिए मना कर दिया। माना कि देश बहुत बुरा है, पर अपना क्या, अपने किसी राजकाज में थोड़े हैं कि कुछ डर है। रोज मिठाई चाबना और मजे में आनंद से राम भजन करना, ठीक है। यही क्या कर, ये कह रहा है कि यही तो काम है, गुरुजी तो बेकार ही बोलते हैं कि यहाँ नहीं रहना चाहिए, ठीक है। आगे ये क्या कह रहे हैं, मिठाई खाता है, उतने में चार प्यादे चारों ओर से उसको पकड़ लेते हैं। पहला प्यादा, चल बे चल, बहुत मिठाई खाकर मुटाया है, आज पूरी हो गई, बाबा जी चलिए नमो नारायण कीजिए। दूसरा कहता है गोवर्धन दास घबराकर, ये आफत कहाँ से आ गई है? अरे भाई मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है जो मुझको पकड़ते हो? आपने बिगाड़ा है या बनाया है, इससे क्या मतलब? अब चलिए फांसी चढ़िए। फांसी? अरे बाप रे फांसी, मैंने किसकी जमा लूटी है कि आप मुझको फांसी? मैंने किसके प्राण मारे कि मुझको फांसी? आप बड़े मोटे हैं इस वास्ते फांसी होती है। मोटे होने से फांसी या कहाँ का न्याय है? अरे हंसी फकीरों से नहीं करनी होती, जब सूली चढ़ लीजिएगा तब मालूम होगा कि हंसी है कि सच है। सीधी राह से चलते हो कि घसीट कर ले चले। अरे बाबा क्यों बेकसूर का प्राण मारते हो? भगवान के यहाँ क्या जवाब दोगे? भगवान को जवाब राजा देगा, हमको क्या मतलब, हम तो हुक्मी बंदे हैं। तब भी बाबा बात क्या है कि हम फकीर आदमी को नाहक फंसा देते हो।
ये देखिए अब उसकी बारी आ गई। पहला प्यादा अब क्या कहता है कि बात यह है कि कोतवाल की को फांसी का हुक्म हुआ था। जब फांसी देने को उसके उसको ले गए तो फांसी का फंदा बड़ा हुआ, क्योंकि कोतवाल साहब दुबले हैं। हम लोगों ने महाराज से अर्ज किया है, इस पर हुक्म हुआ कि एक छोटा एक मोटा आदमी पकड़कर फांसी दे दो, क्योंकि बकरी मारने के अपराध में किसी न किसी को सजा होना जरूरी है, नहीं तो न्याय ही नहीं होगा, है ना। इसी वास्ते तुमको जाते हैं ले जाते हैं कि कोतवाल के बदले तुमको फांसी दें। ये चीज है। गोवर्धन दास, तो क्या और कोई मोटा आदमी इस नगर में नगर में नहीं मिलता जो मुझ अनाथ फकीर को फांसी देते हो? इसमें दो बात है, एक तो नगर भर में राजा के न्याय के डर से कोई मुटाता ही नहीं है, दूसरे किसी को पकड़ते हो तो वह जाने क्या क्या बात बनावे कि हम उन्हीं कि हम लोगों के सिर पर कहीं ना गहराए। और फिर इस राज में साधु महात्मा इन्हीं लोगों की तो दुर्दशा है, इससे तुम्ही को फांसी देंगे। आगे क्या कह रहा है गोवर्धन दास, दुहाई परमेश्वर की, अरे मैं नाहक मारा जाता हूं, अरे यहाँ बड़ा ही अंधेर है, अरे गुरुजी महाराज का कहा मैंने माना न माना, उसका फल मुझको भोगना पड़ा। गुरुजी कहाँ हो, आओ मेरे प्राण बचाओ, अरे मैं बेअपराध मारा जाता हूँ गुरुजी। गोवर्धन दास चिल्लाता है, प्यादे उसको पकड़कर ले जाते हैं। तो यहाँ पर है तीसरे जो आपका अरण्य है, अरण्य और जंगल। अरण्य जंग, जंगल आपका थोड़ा सा जंगल ही है, अरण्य आपका थोड़ा सा जो सजावट है जिसकी सुंदरता भी रहती है वो आपका अरण्य के नाम से जाना जाता है। तो ये ध्यान रख लीजिएगा, पांचवा अंक अरण्य है, जहां पर गोवर्धन दास पहले मस्त होकर जो है वो खा रहा होता है और गा रहा होता है कि भाई अंधेर नगरी चौपट राजा टके सिर भाजी टके सिर खाजा, कोई भी यहाँ पर जो है वो क्या है, सब बराबर हैं भाई, आ, कोई भी ऊंच नीच नहीं है। फिर आता है लास्ट में शमशान, पांचों में ही उसको पकड़ लेते हैं कि भाई यहाँ पर तो कोई मोटा ही नहीं होता है, राजा के डर से कब उसको फांसी हो जाए, ठीक है। तो अब शमशान का अंक है लास्ट, ये वाला भी प्रश्न पूछा है देखना पुराने पेपर में कि इसके आखिरी अंक का नाम क्या है, तो शमशान है। गोवर्धन दास को पकड़े हुए चार सिपाहियों का प्रवेश हो जाता है। गोवर्धन दास, हाय बाप रे, मुझे बेकसूर ही फांसी देते हैं, अरे भाइयों कुछ तो धर्म विचारो, अरे मुझ गरीब को फांसी देकर तुम लोगों का क्या लाभ होगा, अरे मुझे छोड़ दो, हाय हाय, रोता है और छुड़ाने का यत्न करता है। पहला सिपाही, अबे चुप रहे, राजा का हुक्म भला नहीं, भला कहीं टल सकता है, या तेरा आखिरी दम है, राम का नाम ले, बेफायदा क्यों शोर करता है, चुप रहे। ये चीज ये कह रहा है यहाँ पर देखना कि भाई तू अब क्यों बेकार में शोर कर रहा है। एक तो ये चीज है, दूसरी चीज क्या है इसमें, आगे क्या कहता है गोवर्धन दास, हाय मैंने गुरुजी का कहना ना माना, उसी का यह फल है, गुरुजी ने कहा था ऐसे नगर में न रहना चाहिए, या मैंने न सुना। अरे इस नगर का नाम ही अंधेर नगरी और राजा का नाम चौपट है, तब बचने की कौन आशा है। अरे इस नगरी में ऐसा कोई धर्मात्मा नहीं जो इस फकीर को बचावे, गुरुजी कहाँ हो, बचाओ गुरुजी बचाओ। रोता है, सिपाही लोग जो है वहां पर आ जाते हैं, ठीक है, ये सारी चीजें हैं। एक मिनट देखिए, मजा तो आ रहा होगा आपको लोगों को। मैंने तो इस नाटक का मंचन बहुत बार किया है।
आप लोगों ने शायद किया या नहीं। ओके, तो अब इसके आन पड़ी। अरे बच्चा गोवर्धन दास तेरी क्या दशा है। गुरुजी आ जाते हैं, सिपाही सिपाही लोग उसे घसीटते हुए ले चलते हैं, गुरुजी नारायण दास चले आते हैं। ठीक है, तो ये कह रहा है कि भाई क्या दशा हो गई है तेरी। अब आगे क्या कहता है ये गोवर्धन दास गुरु को हाथ जोड़कर, गुरुजी दीवार के नीचे बकरी दब गई, सो इसके लिए मुझे फांसी देते हो, गुरुजी बचाओ। अरे बच्चा मैंने तो पहले ही कहा था कि ऐसा नगर में रहना ठीक नहीं है, तूने मेरा कहना नहीं माना, मैंने आपका कहा नहीं माना, उसी का फल मिला। आपके सिवा अब कोई रक्षा, अब ऐसा कोई नहीं जो मेरी रक्षा कर सके। ये कह रहा है, देखना ये वाली बात। अब आगे क्या है कि कोई चिंता नहीं नारायण, सब समर्थ हैं। भौं चिढ़ाकर सिपाहियों को कहता है, सुनो भाई, मुझको अपने शिष्य को अंतिम उपदेश देने दो, तुम लोग तनिक किनारे हो जाओ, देखो मेरा कहना ना मानोगे तो तुम्हारा लाभ ना होगा। नहीं महाराज, हम लोग हट जाते हैं, आप बेशक उपदेश दीजिए। सिपाही हट जाते हैं, गुरु चेले के कान में कुछ समझाते हैं एकदम से। तब तो गुरुजी हम फांसी चढ़ेंगे। नहीं बच्चा मुझको फांसी चढ़ने दे। नहीं गुरुजी हम फांसी पड़ेंगे। नहीं बच्चा हम इतना समझाया नहीं मानता, हम बूढ़े भय, हमको जाने दे। स्वर्ग जाने में बूढ़ा जवान क्या, आप तो सिद्ध हो, आपको गति अगति से क्या मैं फांसी चढ़ूंगा। इसी प्रकार दोनों हुज्जत करते हैं। सिपाही लोग जो है वो परस्पर क्या करते हैं, सिपाही लोग जो है वो एक दूसरे से, यहाँ पर ये कह रहा है कि मतलब वो सिपाही नहीं, सॉरी, वो दोनों क्या आपस में हुज्जत करते हैं, मतलब बोलते रहते हैं कि मैं जाऊंगा, मैं चढ़ूंगा फांसी। अब क्यों चढ़ेंगे, ये इसका भी एक रीजन है यहाँ पर। पहला सिपाही बोलता है, भाई क्या माजरा है, कुछ समझ नहीं पड़ता। ठीक है। दूसरा सिपाही, हम भी नहीं समझ सकते कि यह कैसा गड़बड़ा गड़बड़ा है। ठीक है, क्या गोलमाल है यह। ठीक है, राजा कहता है। फिर आता है आपका पहला सिपाही, महाराज चेला कहता है कि मैं फांसी चढ़ूंगा और गुरु कहता है कि मैं फांसी पड़ूंगा। ठीक है, अब दोनों आपस में लड़ रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि अब ये तो मतलब एक सोचने और विचारने वाली बात है कि क्या हो रहा है भाई, क्यों ये जो है ऐसे लड़ रहे हैं। ठीक है, तो यही चीज है इसमें। दूसरी चीज ये कह रहा है कि महाराज चेला कहता मैं चढ़ूंगा, दूसरा कह रहा है कि मैं पढ़ूंगा, क्या बात है। राजा कह रहा है गुरु से, बाबा जी बोलो काहे को आप फांसी चढ़ते हैं। गुरु कहता है कि राजा इस समय ऐसी साइत है कि जो मरेगा सीधा बैकुंठ में जाएगा। देखिए इसका दिमाग देखिए कितना जबरदस्त दिमागी व्यक्ति था ये जो महंत है। ठीक है, यहाँ पर इसका नाम गुरु है, देखना कई बार आप कंफ्यूज हो सकते हैं कि इसमें गुरु और हो गया और महंत और हो गया, तो ये जो गुरु है ये महंत ही है, इस बात को याद रखना है आपको। ठीक है, इसने क्या तरकीब बना दी कि भाई इस वक्त ऐसा योग बना है कि जो जो भी क्या करेगा इस वक्त जो है फांसी चढ़ेगा, सीधा कहाँ जाएगा, वो बैकुंठ जाएगा। ठीक है, ये चीज है। एंड मंत्री मंत्री बड़ा समझदार था, वो क्या बोल रहा है, वो बोल रहा है तब तो हम ही फांसी चढ़ेंगे। फिर गोवर्धन दास, हम हम हमको तो हुक्म है, ठीक है। गोवर्धन भी अब थोड़ा सा नौटंकी कर रहा है क्योंकि उसको तो गुरु ने समझा दिया है कि हम चढ़ेंगे, ठीक है। कोतवाल, हम लटेंगे लटकेंगे, हमारे सबब तो दीवार गिरी। अब तो कोतवाल स्वयं कह रहा है कि भाई मैं ही दीवार पर, ये फांसी पर चढ़ जाऊंगा। राजा कह रहे हैं कि चुप रहो सब लोग। राजा की आचत, आचत मतलब जीते जी, और कौन बैकुंठ जा सकता है कि राजा तुम है कि हम है भाई, इसलिए राजा को ही सबसे पहले फांसी पर जाना चाहिए, ठीक है, ताकि हमें ही बैकुंठ की प्राप्ति हो सके, ठीक है। तो हमको फांसी चढ़ाओ जल्दी जल्दी। और जहां न धर्म, यहां पर देखिए फिर से एक उपदेश जो है वो गुरु के द्वारा दिया गया है, जहां न धर्म बुद्धि नहीं, नीति न सुजन समाज, ते ऐसे ही आप हूं नसे जैसे चौपट राज। तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि जहां पर दया धर्म बुद्धि नहीं होती है, ठीक है, नीति नहीं होती है, ना तो अच्छा ज्ञान होता है, तो ऐसे ही आप हूं कि अपने आप ही स्वयं ही वो ऐसे नष्ट हो जाता है जैसे चौपट राज नष्ट हो जाएगा। और यही स्थिति यहाँ पर है, ठीक है। तो ऐसे ही इसका पटाक्षेप यानी कि अंत हो जाता है और इस तरीके से ये समापन इसका हो जाता है। ये छोटा सा नाटक है, देखना कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है, ये बहुत ही इजी है इसको समझना। यहाँ पर आपको जो प्रश्न बन सकते हैं, जो मेन मेन प्रश्न मैंने आपको पहले ही बताए थे, बस उन्हीं को आपने थोड़ा सा ध्यान भी रखना है, ठीक है। इसको देखिएगा आप, है ना। बाकी इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा ऐसी बात नहीं है कि जो आपको समझ नहीं आएगी। एक बार इसको देखिए, बीच में कथन भी इसके इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इसके जो गीत है ना वो थोड़े से याद रख लेने हैं कि प्रथम अंक में कौन सा गीत आता है, दूसरे में कौन सा आता है, तीसरे में कौन सा आता है, उनको जरूर याद रखना। और ये वाली लाइन इसकी मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है देखना, जिससे इसकी समाप्ति हुई है कि जहां न धर्म न बुद्धि नहीं, नीति न सुजान समाज, ते ऐसे ही आप हूं नसे जैसे चौपट राज, ठीक है, कि ऐसे ही नष्ट होता है जैसे चौपट राज का खात्मा हुआ है, ठीक है। ये आपको यहाँ पर इसमें ध्यान में रखना है। अब जो इसमें मुख्य बातें हैं वो कौन-कौन सी हैं, उनको हम थोड़ा सा जानते हैं, ठीक है। पढ़ना तो आपको पूरा ही पड़ेगा, ऊपर ऊपर से नहीं पढ़ना है, ठीक है। जैसे जो लाइन जहां पर आपको लग रहा है कि ये एग्जाम में काम की हो सकती है, उसी लाइन को आपने याद रखना है, ठीक है। औरों को याद रखने की जरूरत आपको नहीं है, जो मेन मेन चीजें हैं वो आपको थोड़ी सी याद रखनी पड़ेंगी, ओके। इसको देखिए, अब ये वाली स्लाइड विजिबल है सबको? इसमें जो मुख्य बातें थी ना, केवल उनको ही फोकस करना।
Yes sir.
मुख्य बातों का मतलब है, जैसे हमने शुरुआत में देखा कि अंक कौन से हैं, एक तो वो चीज है, दूसरी चीज टोटल अंक कितने हैं, तीसरी चीज पात्रों का जो थोड़ा सा ये मतलब उनका व्यक्तित्व कैसा है वो याद रखना है। पात्र तो यहाँ पर सबसे जरूरी गोवर्धन दास ही है, इसमें पूरी की पूरी स्टोरी जो है उसके इर्द गिर्द ही घूमती है देखना। बाकी पात्र तो यहाँ पर गुरु का पात्र, गुरु जो है वो बड़ा बहुत जरूरी है, एक महंत है, साधु है जो बिल्कुल समझदार व्यक्ति है देखना इसमें, ठीक है। बाकी अगली क्लास में हम भारत दुर्दशा के बारे में पढ़ेंगे। और भारत दुर्दशा को पढ़ने से पहले एक चीज आपको ये याद रखनी है देखना कि जो आपके पास भारत दुर्दशा नाटक के बारे में ऊपर बताई गई चीजें हैं ना, चलिए मैं इसके बाद उसको बताता हूं आपको, उसको एक बार जरूर देखना, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है देखना, उसकी, उसको देखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए वो मैं बाद में बताता हूं आपको कि क्या चीज पढ़नी है उसमें। पहले हम इसको देख लेते हैं एक नजर में। भारतेंदु के मौलिक नाटक यहाँ पर सारे लिखे हैं देखना, ये आपको आपकी बुक में मिल जाएंगे, इनको याद रखने की जरूरत है आपको। जरूरत ऐसे है कि इसका जो रूप है वो कैसा है, ठीक है। ये मैंने पहले भी आपको बता दिया था जब हम ये वाली बात पढ़ रहे थे देखना, जो आपका नाटक वाल, नाटक का परिचय वाली, ठीक है, तो उस वक्त हमने इस चीज को देख लिया था। ये चीज देखना कि वैद्य की हिंसा हिंसा न भवती, प्रेम जोगिनी, विषस्य विषमौषधम, चंद्रावली नाटिका, ठीक है। विषस्य विषमौषधम भाण है जिसको हम एक पात्र नाटक भी कहते हैं, ये हमने आगे देखा था। फिर यहाँ पर देखिए आठ है इनके मौलिक नाटक देखना, मौलिक कितने हैं, आठ हैं, और जो अनुदित नाटक हैं वो नौ हैं। अनुदित यहाँ पर नहीं रखे हैं, अनुदित नाटक हम कल पढ़ेंगे। आज आपने सिर्फ इन आठ नाटकों के बारे में देखना है। इनमें से अंधेर नगरी हमने पढ़ लिया, इसके अलावा जो भारत दुर्दशा है इसको साथ में आप कल करेंगे हम, और बाकी नाटकों को थोड़ा सा देख लेना, इसकी जो विषय वस्तु वगैरह वगैरह है, ठीक है। तो थोड़ा सा आपने ये देखना है, ओके, इसको देखिए आप, है ना। चलिए अगला क्या है यहाँ पर, अगले हमारे पास अंधेर नगरी 1881। अब देखिए ये प्रश्न इस बार पूछा गया था आपका, एक पंक्ति में दिया हुआ था कि अंधेर नगरी 1881 में है। फिर आपको दूसरी पंक्ति ऐसे भी दी दी जा सकती थी कि इसके तृतीय अंक का जो नाम है वो जंगल है, ऐसे करके भी पूछा जा सकता था आपको, मतलब कि तीन चार पंक्तियां दी गई, एक में इसका प्रकाशन वर्ष दे दिया, दूसरे में इसके अंकों के नाम दे दिए गया, तीसरे में इसके पात्र दे दिए गए। तो पात्र यहाँ पर सारे के सारे रखे गए हैं देखना, और यहाँ पर वो बिल्कुल क्रम से रखे गए हैं जैसे क्रम से वो आते हैं, ठीक है। अगर आपको नाटक पढ़ने का मन नहीं है तो आप यहाँ से पढ़ना कि जब आपका बाजार का दृश्य आता है तो सबसे पहले कबाब वाला है, फिर घासीराम है, फिर नारंगी वाला है, ये बिल्कुल उसी क्रम में लगाया है मैंने जिस क्रम में ये अभी नाटक में हमने पढ़े, ठीक है, इसको ध्यान रख लेना। फिर उसके बाद आपका क्या आता है बीच में, ये सबसे पहले जो आपका फरियादी आता है, देखिए दरबार में फरियादी के बाद कल्लू है, कल्लू बनिया आएगा ना, कल्लू बनिया के बाद जो है कारीगर आएगा, क्योंकि उसने कारीगर से दीवार बनाई थी। फिर दीवार बनाने के लिए कारीगर का जो सहारा लिया वो चूने वाले ने किया था, देखो उसमें चूना ऐसा मिलाया था, ठीक है। फिर ये बोल रहा है कि वो मेरी गलती नहीं थी, भिश्ती की गलती थी। भिश्ती बोलता है कि मेरा ध्यान तो कसाई की तरफ था, ठीक है। फिर कसाई बोलता है कि वो गडरिये ने गडरिये ने किया था, ठीक है, गडरिये ने भेड़ उसको मोटी दे दी। फिर ये बोल रहा है कि मैंने, मेरा ध्यान तो कोतवाल की तरफ था, तो कोतवाल को देता है। फिर चार प्यादे हैं यहाँ पर, ठीक है, ये चार प्यादे जो है उसको पकड़ने जाते हैं गोवर्धन दास को, फिर वापिस आ जाते हैं, ठीक है। फिर तो वही है जो सारे के सारे पात्र हैं लास्ट में, ठीक है। तो ये पूरे के पूरे पात्र आपको यहाँ पर प्रति याद रखने हैं। तो प्रतीकात्मकता है इसमें देखना andher nagri natak में, इसको भी आप याद रखिएगा। तो यहाँ पर महंत जी हैं, वो किसके प्रतीक हैं देखना, नीति और उपदेश के प्रतीक हैं। वो बार बार जो है वो गोवर्धन को ये समझाता रहता है कि बेटा कभी भी लोभ नहीं करना है, लोभ पाप का मूल है, ठीक है, ये चीज कहते हैं ना। और दूसरी तरफ ये क्या कह रहा है देखना कि जो आपका लास्ट में ये कहता है कि जहां न धर्म न बुद्धि नहीं, नीति न सुजन समाज, तो ऐसे ही आप हूं नसे जैसे चौपट राज। ये भी ये पर ये यहाँ पर उपदेश दे रहा है देखना इस नाटक में, लास्ट में महंत के जरिए इसने क्या दिया है, उपदेश और नीति की बात कही है। फिर गोवर्धन दास ये तो लालच का प्रतीक है, और जो राजा है देखना वो सत्ता लोलुपता एवं विवेकहीनता का प्रतीक है। हालांकि नारायण दास उसका आदर्श शिष्य तो है, लेकिन उसका ज्यादा आदर्श रूप हमें देखने को नहीं मिलता है, उसका कोई संवाद भी हमें ज्यादा नहीं मिलता, ठीक है। ये दूसरा शिष्य है इसका देखना। राजा जो है वो सत्ता लोलुप है, यानी कि सत्ता का लालची है, लोभी है और विवेकहीन है। और ये सिर्फ एक चौपट राजा नहीं था, बल्कि उस वक्त जो है हमें चौराहे चौराहे पर चौपट राज मिलते थे, ये कहने का मतलब है, ठीक है। तो इस बात को भी ध्यान में रखना है आप लोगों को, ओके। तो ये हो गया यहाँ पर अंधेर नगरी के जो प्रसिद्ध पात्र हैं, सारे पात्र यही हैं। अंक इसके छह हैं। पहला अंक है बाह्य प्रांत, दूसरा है बाजार, तीसरा है जंगल, चौथा है राजसभा, पांचवा है अरण्य, छठा है शमशान, ठीक है। इसको ध्यान में रखिए। इसके बाद आगे कौन सी चीज आती है देखिए, पहले अंक में क्या चीज है बाह्य प्रांत में, एक नजर में फिर से देखते हैं इसको। आपको बस ये छोटी छोटी चीजें बनानी है देखना। आपने एक बार नाटक पढ़ लिया, जैसे ही नाटक पढ़ा उसके बाद आपको ये मेन मेन चीजें यहां से निकाल लेनी है, और इसमें तो यही चीजें हैं। बाकी भारत दुर्दशा में क्या चीजें हैं, इसमें दोनों ही नाटकों में जो देखना गीत ज्यादा है और इसकी कविताएं जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं दोनों ही नाटकों की। खासकर भारत दुर्दशा में तो आपको ज्यादातर गीत ही देखने को मिलते हैं, वो हम आगे वाली क्लास में देखेंगे। अभी फिलहाल इतना यहाँ पर करेंगे, ओके। तो अंधेर नगरी पहला अंक ये बोल रहा है कि इस अंक में महंत जी अपने दो चेलों नारायण दास और गोवर्धन दास के साथ राम भजन करते हुए मंच पर प्रवेश करते हैं। और ये पंक्ति ये कहते हैं कि राम भजो राम भजो राम भजो भाई, राम के भजे से गणिका तर गई, राम के भजे से गति गीत गति पाई, कि गीत भी जो है वो गति पा रहे हैं राम भजन से ही, और गणिका भी तर गई, यानी कि वैश्या भी जो है वो भवसागर से पार हो गई। महंत जी गोवर्धन दास को पश्चिम की ओर, नारायण दास को पूर्व की ओर भिक्षा मांगने भेजते हैं, लेकिन साथ साथ में ये उपदेश भी देते हैं कि कभी लोभ नहीं करना, ठीक है, हमें लालच नहीं करना चाहिए, ये उपदेश के साथ वो भेज देते हैं। और लिखा है देखिए, लोभ का पाप को मूल है, लोभ मिटावत मान, कि लोभ तो हमारी मान मर्यादा को भी खत्म कर देता है, वही लोभ कभी ना कीजिए या मैं नरक निदान, ठीक है, या मैं नरक तक पहुंचा देता है, ओके।
ओके ओके, कोई बात नहीं धीरज, ठीक है, ये हो गया। इसके बाद अगली चीज कौन सी है देखिए, उसको थोड़ा सा आपने देखना है। ये हो गया पहला अंक, कुछ भी नहीं था, इतनी ही चीजें थी पहले अंक में। दूसरे अंक में क्या है, दूसरा अंक है आपका बाजार का। इस अंक में गोवर्धन दास चौपड़ राजा की अंधेर नगरी में पहुंचता है, जहां बाजार में तरह तरह की वस्तुएं बिक रही हैं, परंतु सभी का मूल्य टका सेर है। उसे आश्चर्य तो होता है, पर वहां से मिठाई ले लेता है। ठीक है, आश्चर्य कुछ पल के लिए तो उसको होता है, लेकिन लालची प्रवृत्ति का था तो वो ले लेता है उन चीजों को। ठीक है, पहले पहल कबाब वाला कबाब बेचता है, तो पहले नंबर पर कबाब वाला। उसके बाद घासीराम काशी की तत्कालीन वैश्याओं के नाम गिनाता है, तौकी, मैना, गफूरन और मुन्नी। ये एक बार फिर से याद रखिए, इससे बाहर मुझे नहीं लगता कि आपको कोई और नई चीज अब पूछी जा सकती है, इसे देखना। अब इसकी चाहे और चीजें नाटक के बाहर से पूछी जाएं वो एक अलग बात है, नाटक हमने पूरा का पूरा पढ़ लिया, उसमें कोई भी ऐसा अंश नहीं था जिसको हमने ना देखा हो। ठीक है, तो तत्कालीन वैश्याएं कहाँ की थी, काशी की वैश्याओं का वर्णन है इसमें, तौकी, मैना, गफूरन और मुन्नी। फिर नारंगी वाला आता है देखिए तीसरे नंबर पर, ये क्या कह रहा है, बांग्लादेश के एक नगर सिलहट और नेपाल के कस्बा बुटवल की नारंगी बेचने के साथ साथ कानपुर उत्तर प्रदेश की आनंदबाग और रामबाग की नारंगी बेचते हुए नजर आते हैं, नारंगी वाला जो है। ठीक है, फिर इसके बाद ये कह रहा है कि बाजार के दृश्य में क्रमानुसार पात्रों का आगमन जो हुआ है वो इस प्रकार है। इसके बाद पहले प्रारंभिक तीन तो ये हो गए, पहले पहल कबाब वाला आ गया, फिर उसके बाद आपका घासीराम आ गया, घासीराम के बाद आपका नारंगी वाला आ गया, नारंगी वाले के बाद हलवाई, हलवाई बाद के कुंजड़िन, कुंजड़िन के बाद मुगल, मुगल के बाद पाचक वाला, इसके बाद मछली वाला, फिर जात वाला और फिर बनिया। ये इतने सारे लोग यहाँ पर आते हैं, देखना, इनको देख लीजिएगा। तीन दो पांच, पांच दो सात, सात एक आठ, एक नौ दस, दस लोग हैं ये टोटल जो अलग अलग चीजें यहाँ पर बेच रहे हैं। ठीक है, पहला है कबाब, दूसरा है घासीराम, तीसरा है आपका नारंगी, चौथा हलवाई, पांचवा कुंजड़िन, छठा मुगल, सातवां पाचक वाला, आठवां मछली वाला, नौवां जात वाला, दसवां बनिया। ठीक है, ये हो गया आपके सारे के सारे यहाँ पर देखिए जो बाजार के दृश्य में अपने अपने जो चीजें बेच रहे हैं। यहाँ पर जो चूरन की बात मैंने कही ना, उसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है देखना, वहां से प्रश्न आपको आ सकता है, चूरन साहब जो खाता, ठीक है, उसको एक बार आपने देखना, वो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, है ना, जो पाचक वाला कहता है। ठीक है, और चना जोर गरम है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है जो दूसरे अंक में घासीराम आता जो चने बेचता है, देखना, उसको याद रखिएगा। ठीक है, तो ये आप यहाँ याद रखना इनसे, बाकी और कोई खास बात दूसरे अंक में नहीं रहेगी। फिर तीसरे अंक में चले जाना है, जंगल का दृश्य है देखना यहाँ पर। इस अंक में महंत जी और नारायण दास एक ओर से और दूसरी ओर से कौन आते हैं, गोवर्धन दास गाते हुए आते हैं। एक तरफ से राम भजो और दूसरी तरफ से अंधेर नगरी, यानी कि राम भजो क्या कौन कह रहे हैं, ये कह रहे हैं आपका जो नारायण दास और महंत हैं। और अंधे नगरी चौपट राजा कहता है यहाँ पर जो आपका गोवर्धन दास, ठीक है। महंत ऐसी नगरी में न रहने का उपदेश देते हैं। सेत सेत सब एक से, जहां कपूर कपास, ऐसे देश कुदेश में कभू न कीजिए बास। ये वाली पंक्ति यहाँ पर बड़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है, देखना, इसको याद रखिए। और प्रश्न ऐसा पूछा जा सकता है कि इन पंक्तियों को आपको मिलान के लिए ऐसे भी प्रश्न आ सकते हैं, देखना कि यह पंक्ति जो है वो किस अंक में है, ठीक है। तो प्रथम अंक में पंक्ति, दूसरे अंक की पंक्ति, ऐसे करके इनको थोड़ा सा याद रखिएगा इन गीतों को, है ना। ये एक प्रश्न और बनेगा आपको कि पहले अंक के गीत कौन है, इनको मिलान के लिए रखिए, दूसरे अंक में कौन सा गीत आता है इसको मिलाइए, ठीक है। तो ये हो गया। फिर गोवर्धन दास जो है गुरु के साथ चलने से मना कर देता है और उसी नगरी में रहना चाहता है ताकि टके सेर के भाव से बहुत कुछ अच्छा खा सके। तो ये तीसरे अंक में गुरु तो उसको उपदेश दे रहा है कि ऐसे नगर में नहीं रहना चाहिए, हम तो जाते हैं, लेकिन वो मना कर देता है। साथ में गुरु को भी कहता है कि आप भी मत जाइए, लेकिन गुरु जो है वो नहीं मानता और महंत जो नारायण दास रहे हैं देखना उसके साथ निकल जाते हैं, ठीक है। ये बात याद रखनी है। फिर है चतुर्थ अंक राजसभा का। इस अंक में राजसभा में चौपट राजा एक बकरी की दीवार के नीचे दबकर मर जाने के कारण अपराध में निरपराधी कोतवाल को फांसी की सजा सुना देता है। तो यहां पर आपको ध्यान रख लेना है कि फांसी की सजा किसको सुनाई गई है, कोतवाल को। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, देखना यहाँ पर बहुत सारे लोग जो है वो जल्दबाजी में कल्लू बनिया कर देते हैं, तो कल्लू बनिए को फांसी की सजा नहीं सुनाई थी इसने, कल्लू बनिए को इसने सबसे पहले बुलाया था। देखना, पहले पहले तो वैसे दीवार को बुलाया, फिर दीवार के रिश्तेदारों को बुलाया, लेकिन फिर क्या करता है कि कल्लू बनिए को ये बोलता है कि उसको फांसी पर चढ़ाया जाए, लेकिन वहां पर जो कल्लू बनिया क्या कहता है कि अपना पक्ष रखता है और आगे कहता है कि मेरी गलती नहीं है, वो कारीगर ने दीवार ऐसी बनाई, कारीगर तो चूने वाले को भेज देता है, ठीक है। वैसे चूने वाला जो है वो भिश्ती को, भिश्ती जो है वो आपके कसाई को, कसाई जो है आपका कोतवाल को, मतलब अलग अलग चीजों को वो आगे टरका देते हैं उस बात को, ठीक है। तो ये ध्यान रख लेना है। देखिए कि यहाँ पर फांसी किसको दी गई, कोतवाल को ही दी गई। किसकी वजह से, मंत्री की वजह से, क्योंकि मंत्री को बहता कहीं ये पूरे शहर को ही फांसी ना लगा दे। ऐसा भी प्रश्न आपको आ सकता है कि मंत्री ने क्यों जो है जानबूझकर कोतवाल को ही फांसी की सजा देने की वकालत की। तो ये याद रखना है, क्योंकि क्योंकि जो कोतवाल था उसने शहर का नाम बीच में ले लिया था कि मैं तो शहर इंतजाम के वास्ते गया था भाई। अब जब शहर की बात अगर आ जाती तो राजा जो है वो मूर्ख था, क्या पता वो पूरे शहर को ही फांसी लगा देता। तो इसलिए उसने क्या बोला कि भाई इसी किया, इसी का ही दोष है, ठीक है, ये ध्यान रख लेना है। फरियादी राजा से न्याय मांग, न्याय की मांग करता है तो राजा कहता है कि तुम्हारा न्याय यहाँ ऐसा होगा कि जैसा यम के यहाँ भी नहीं हुआ होगा, ठीक है। तो वो बोलता तो उसको ऐसा कि तुम्हारे पास तुम्हारा न्याय तो मैं ऐसे करूंगा कि जैसे यमराज का न्याय भी नहीं होता है वही वो मैं न्याय कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये इसको किसको कहते हैं, फरियादी को कहता है राजा, है ना। ये भी चतुर्थ अंक का एक महत्वपूर्ण अंश हो सकता है। फरियादी की बकरी कल्लू बनिया की दीवार से गिरने से मर गई। ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है कि फरियादी जो आता है उसकी बकरी जो है वो किसकी दीवार से मर जाती है, तो कल्लू बनिया की जो दीवार है वो गिरकर मतलब उसकी बकरी को मार देती है, उसकी दीवार गिरती है और बकरी मर जाती है कल, कल्लू बनिए की दीवार से, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए राजा द्वारा न्यायपूर्ति व दंड विधान के लिए बुलाए जाने वाले पात्रों का क्रमानुसार आगमन कैसे होता है। सबसे पहले दीवार को बुलाया जाता है, दीवार के रिश्तेदारों को पकड़ने का आदेश दिया जाता है, कल्लू बनिए को बोला जाता है, कारीगर है, चूने वाला है, भिश्ती है, कसाई है, गडरिया है और कोतवाल है। इनका क्रम याद रखना है। देखिए कि राजा किन किन पात्रों को किस क्रम से बुलाता है, तो याद रखने हैं ये सारे के सारे, ठीक है। ये छोटी छोटी चीजें हैं, ये आपके काम की हो सकती हैं। ओके, अब जो लास्ट है आपका देखिए राज्यसभा हो गई। पांचवा अंक देख लेते हैं अरण्य का। इस अंक में राजा के चार सिपाही या चार प्यादे जहां पर इसके लिए लिखा गया है, देखना ये भी देखिएगा, चार प्यादे जो है वो गोवर्धन को फांसी पर लटकाने के लिए आते हैं, क्योंकि कोतवाल की गर्दन में फांसी का बड़े आकार का फंदा पूरा नहीं आता, जिस कारण गोवर्धन दास की मोटी गर्दन उसमें डालकर उसके लटका देने का निर्णय किया जाता है, ठीक है। गोवर्धन जो है इस अंक में राग काफी गाता हुआ पहले आता है, तो राग काफी इसने गाया है, देखना ये ध्यान रख लेना है। अंधे नगरी अनबूझ राजा टके शेर बाजी टके शेर खाजा, ऊंच नीच सब एक ही ऐसे जैसे भंडुए पंडित तैसे, वैश्या जोरू एक समान बकरी गऊ कर एक करी जाना, ठीक है। तो ये बात आप यहाँ पर ध्यान में रखिएगा कि यहाँ पर क्या है, इसमें सिंपली जो राजा है उसके आदेश से कोतवाल को फांसी होने की सजा होती है, लेकिन कोतवाल का जो सिर है या कोतवाल जो है वो उतना ज्यादा मोटा नहीं है कि वो फांसी के फंदे में उसका सिर आ सके, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पर ध्यान में रखनी है और इसलिए वो गोवर्धन को अपने साथ ले चलते हैं। छठे अंक में क्या होता है कि शमशान का अंक है। इस अंक में गोवर्धन दास अपने गुरु को स्मरण करता है। गुरुजी सही समय पर आकर उसे युक्ति से बचा लेते हैं और चौपट राजा अपनी मूर्खता से स्वयं ही फांसी पर चढ़ जाता है। और नाटक का अंत भी इस उपदेश के साथ हुआ है कि जहां न धर्म न बुद्धि नहीं, नीति न सुजन समाज, ऐसे ही आप हूं नसीर जैसे चौपट राज। तो I think अब आपको इसको बार बार पढ़ने की जरूरत नहीं है, एक बार आपने इसको अच्छे से देख लिया, बस इसको नोट डाउन कीजिए और इन कविताएं जो बीच बीच में आई हैं, जो गीत आए हैं, मतलब इनको लिख डालिए, आपका पूरा का पूरा नाटक जो है आपको याद हो जाएगा, ठीक है। इनको ध्यान में रखना है, कोई भी मुश्किल बात इसमें नहीं थी और इसमें कोई अब खास प्रश्न नहीं बनेगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ से प्रश्न नहीं बनता है, हर बार आज तक जितनी भी बारी पेपर हुआ है देखना प्रश्न जरूर पूछा गया है, ठीक है। तो जो कुछ नए अंश आपको इसमें मिले हैं ना, बस उन्हीं को फोकस करना है और जो पुरानी चीजें हैं वो तो अब आपको ऑलरेडी याद है कि पहला अंक बाह्य प्रांत, दूसरा बाजार, तीसरा जंगल, चौथा राज्यसभा, पांचवा अरण्य, छठा शमशान, ठीक है, और दैट्स इट. उन जो आपका अठारह में इसका प्रकाशन है, छह अंक टोटल हैं, ठीक है। प्रहसन इसकी शैली है, ठीक है। अगर इसका रूप पूछा जाए भाई कि आ, कौन सा रूप है, रूपक के भेद है ना, रूपक के भेदों में से ही एक प्रहसन है। रूपक के भेद कितने हैं, दस हैं, इसलिए उसको दश रूपक के नाम से भी जाना जाता है। ये चीजें आपने सारी पहले पढ़ी हैं पीजीटी में, देखना इन, इसलिए मैंने इनको यहाँ से अलग से आपको नहीं बताया है। तो एक नाटक हमारा आज कंप्लीट है और लास्ट में आपको यहाँ पर इससे जुड़े कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जो रखे हैं देखना, इनको देखिए। हरिश्चंद्र ने नाटक के उद्देश्यों की संख्या पांच बताई है, जो मैंने आपको शुरुआत में ही बता दी थी। श्रृंगार, हास्य, कौतुक, समाज संस्कार और देशवत्सलता, ठीक है, ये है इसके जो मुख्य जो उद्देश्य हैं। ये कह रहा है कि एक नाटक में जो है वो श्रृंगारिकता भी होनी चाहिए, हास्यात्मकता भी होनी चाहिए, कौतुक यानी कि जिज्ञासा भी होनी चाहिए, समाज संस्कार की सामाजिक सरोकार भी उस नाटक में होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने सिर्फ और सिर्फ मनोरंजन के लिए, हास्य और व्यंग्य के लिए लिखा, ऐसा नहीं है, ठीक है। और देशवत्सलता यानी कि देश प्रेम का स्वर भी उसमें रहना चाहिए हमारी रचना में। और यहाँ पर आपको याद रख लेना है कि इनकी भारत दुर्दशा और अंधेर नगरी दोनों ही रचनाएं जो है वो देश वत्सलता पर आधारित इनके नाटक माने जाते हैं, इनको आप जरूर देखिएगा, ठीक है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीजें हैं जो आपको याद रखनी है इनसे। तो पांचों चीजें हैं देखना, ये पूछी जा सकती हैं आपको। इस नाटक का मंचन काशी के दशाश्वमेध घाट पर हुआ था। ये वाला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है कि किस घाट पर इसका मंचन हुआ था, तो याद रख लेना है कि दशाश्वमेध घाट पर यह अभिनीत हुआ था ये नाटक पहले पहल। इस नाटक के जो पात्र थे महंत के दो शिष्यों में आदर्श शिष्य नारायण दास था, ठीक है। पात्र महंत के कितने शिष्य हैं, दो शिष्य हैं। आदर्श जो है उसमें नारायण दास था। राजा जो है वो कोतवाल को फांसी की सजा इसमें सुना देता है, ठीक है। तो फांसी की सजा किसे हुई थी, कोतवाल को हुई थी, इस बात को याद रखिएगा। और इसमें आपको एक चीज ये भी प्रश्न बन जाता है देखना कि जो आपका नाटक है देखना, इसका इसमें जो है कौन सा जो आ, मतलब कौन ऐसा व्यक्ति है जो इसमें नहीं आता। तो जैसे नारंगी वाला है एंड कबाब वाला है, मछली वाला है, तो सब्जी वाला एक है देखना पात्र, सब्जी वाला इसमें नहीं है, लेकिन उसको कुछ और नाम दिया गया है, वो है कुंजड़िन। वो सब्जियां बेचती थी ना कुंजड़िन, कोई और था सब्जी बेचने वाला, कुंजड़िन दी थी सब्जी बेचने वाली, है ना, उसको ध्यान रखना है ना। तो सब्जी वाला ना, नाम नहीं दिया गया है, उसके लिए यहाँ पर कुंजडिन बोला गया है, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको, ये वाला प्रश्न भी बन सकता है। ओके, फिर आपको ऐसा भी प्रश्न आ सकता है कि जो आपका चूर्ण विक्रेता है पाचक वाला और चना बेचने वाला है घासी राम, ठीक है, इसको ऐसे करके भी आप इन इन चीजों को भी नीचे इसमें लिख लेना, जो इसके संबंधित जो अन्य तथ्य हैं या और बातें जो हैं इस नाटक से, उनको ऐसे करके आप निकाल सकते हैं। ठीक हो गया यहाँ पर। अब किसी ने कुछ कहना हो आप में से तो फिलहाल आप कह सकते हैं। समझ आया? मेरे हिसाब से बहुत आसान सा था, ज्यादा कोई मुश्किल वाली बात नहीं है। एक बार आप इसको फिर से खुद से पढ़ेंगे तो आपको ज्यादा अच्छा लगेगा। आया मजा? नाटक पढ़ने में तो आनंद है।
Yes sir. Yes sir.
चलिए, बहुत बढ़िया।